हेलो चलिए तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मैं हूँ चांदनी और आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ ज्योमेट्री ओके तो ये वीडियो खासकर छोटे छोटे से बच्चों के लिए है जो सेकंड क्लास थर्ड क्लास में है और उन्हें मैथ्स पढ़ना है। आज हम ज्योमेट्री से स्टार्ट करेंगे। अभी ज्योमेट्री में सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे वो है पॉइंट। आपको पता है पॉइंट क्या होता है? Just a dot, just a small dot. Point का कोई डायमेंशन नहीं होता। आप डायमेंशन से आप क्या समझते हैं? डायमेंशन मतलब कोई लेंथ नहीं, कोई विड्थ नहीं, कोई हाइट नहीं, ठीक है? इन्हें हम कहते हैं डायमेंशंस। तो पॉइंट का कोई डायमेंशन नहीं होता। अब बात आती है हमने पॉइंट से स्टार्ट क्यों किया? देखिए, क्योंकि एक पॉइंट जब हम जोड़ते जाते हैं, जोड़ते जाते हैं, जोड़ते जाते हैं और ढेर सारे पॉइंट्स को एक साथ स्ट्रेट लाइन में रखते हैं तो क्या फॉर्म हो जाती है? लाइन। अगर हम ढेर सारे पॉइंट्स अलग-अलग तरीके से फॉर्म करें तो कोई भी शेप बन सकता है। तो हर चीज़ की स्टार्टिंग जो है वो पॉइंट से होती है, इसीलिए हम किससे स्टार्ट कर रहे हैं? पॉइंट से। नेक्स्ट आता है लाइन एंड line segment. अब भाई ये क्या है? लाइन। लाइन मतलब जब टू पॉइंट्स जुड़ते हैं तब एक लाइन फॉर्म होती है। और लाइन को हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं? लाइन को हमेशा रिप्रेजेंट हम दोनों साइड पे एरो बना के करते हैं। कैसे करते हैं? दोनों साइड पे एरो फॉर्म करके हम लाइन ड्रॉ करते हैं। आप चिंता मत करिए, वीडियो के लास्ट में या बीच में मैं आपको पिक्चर शो करूंगी, ठीक है? तो लाइंस के दोनों साइड पे होती है एरो। मैं आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ, ठीक है? This is a line, okay? Line को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? दोनों साइड एरो। अब हमने दोनों साइड एरो क्यों बनाई? दोनों साइड एरो का मतलब है लाइन की ना कोई बिगिनिंग होती है और ना ही कोई एंड होता है। ये दोनों साइड से बढ़ते जाते हैं, दोनों डायरेक्शन से इनफाइनाइट ही बढ़ते जाते हैं, उसे कहते हैं लाइन। अब ये तो हो गई लाइन। अब line segment क्या है? सेगमेंट मीन्स एक हिस्सा। इस लाइन का अगर हम एक छोटा सा पार्ट ले लें तो वो बन जाता है line segment. Line segment के दोनों ही साइड एरोज नहीं होती, सिर्फ पॉइंट्स होते हैं। ओके, मीन्स एक बिगिनिंग पॉइंट है, एक एंड पॉइंट है, वो होता है line segment. इसकी एक डिफिनाइट लेंथ होती है, ये बढ़ता नहीं है, जितना है उतना ही है। वाई? बिकॉज ये एक लाइन का छोटा सा हिस्सा है। तो आप मेरे साथ बोलो, लाइन क्या होती है? जिसके दोनों साइड एरो होता है। क्या होता है? जिसके दोनों साइड हम्म जिसके दोनों साइड एरो होता है। और वो एरो क्या रिप्रेजेंट करता है कि ये दोनों डायरेक्शन में इनफाइनाइटली बढ़ता जा रहा है, ठीक है? और सेगमेंट लाइन का एक हिस्सा, जिसका एक बिगनिंग पॉइंट भी होता है और एंड पॉइंट भी होता है, और उसमें एरो नहीं होते। अब बारी आती है थर्ड की। थर्ड में हम क्या पढ़ेंगे? रे। अब रे क्या होता है? रे में बस एक डिफरेंस है, इधर देखिए, दिस इज रे। अब इससे क्या समझ में आ रहा है? यहाँ दोनों साइड एरो थे, यहाँ एरो नहीं है और यहाँ पे वन साइड एरो है। ये है रे। रे सिर्फ एक डायरेक्शन में बढ़ती है, इसीलिए उसके एक साइड पे एरो होता है, ठीक है। इसका सबसे कॉमन एग्जाम्पल है टॉर्च लाइट। जब इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है और हम टॉर्च ऑन करते हैं तो टॉर्च की जो लाइट है वो एक ही डायरेक्शन में आगे जाती है ना, because these are light rays. Rays में सिर्फ एक ही साइड एरो होता है। तो हम कैसे पहचान सकते हैं ये रे है? If it is represented by a single arrow, एक ही डायरेक्शन में एरो होगा। अब जो लाइंस हैं वो थ्री टाइप्स में डिफ्रेंशिएट की गई है, ठीक है। There are three types of lines. First one is intersecting line. अब ये तो बड़ा बड़ा सा वर्ड लग रहा है, intersecting lines. सिंपल है, मेरी बात सुनो। मान लो आपकी एक ट्रेन है और एक चांदनी मैम की ट्रेन है, तो आपकी ट्रेन फुल स्पीड पे आ रही है, मेरी ट्रेन भी आ रही है, और दोनों एक सेम पॉइंट पे जाके टकरा जाती है, हमारा एक्सीडेंट हो गया। तो जो लाइंस एक दूसरे को क्रॉस करती हैं, किसी एक पॉइंट पर मीट करती हैं, वो होती है intersecting lines, ठीक है। वो क्या होती है? Intersecting lines, यानी एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे को मीट कर रहे हैं किसी सिंगल पॉइंट पे। उस पॉइंट को हम बोलते हैं इंटरसेक्टिंग पॉइंट। अगर आप भूलो ना intersecting lines, तो वैसी लाइंस जो एक जगह पे टकरा जाए, ठीक है, मतलब हमारी ट्रेन और आपकी ट्रेन टकरा सकती है, ये वैसी वाली लाइन है, ठीक है, ये रिस्की वाली है, इसे हम कहते हैं intersecting lines. अब आता है सेकंड, सेकंड है parallel lines. अब इसको कैसे समझे? अब हमें हमारी ट्रेन को टकराने से बचाना है, तो हमें कोई ऐसा पाथ ढूंढना पड़ेगा जो कभी मीट ना करे, जो कभी एक दूसरे से मिले नहीं। अगर ये दोनों ट्रेन एक दूसरे से मिलेंगे नहीं तो टकराएंगे नहीं। तो वो लाइंस जो हमेशा स्ट्रेट एक इक्वल डिस्टेंस बना के, ना ज़्यादा ना कम, एक इक्वल डिस्टेंस बना के ट्रेवल करती रहती हैं, वो होती हैं parallel lines. और parallel lines कभी भी एक दूसरे से मीट नहीं करती हैं, ओके।
अभी अभी नेक्स्ट हमारी आती है perpendicular line. Now what is perpendicular line? Perpendicular line, it's just like a upside down T. एक लाइन नीचे होती है, दूसरी लाइन उसके ऊपर स्ट्रेट होती है, ठीक है। इसे हम कहते हैं perpendicular line. इसको अभी हम ज़्यादा नहीं समझेंगे, जब हम एंगल्स पढ़ेंगे कि एंगल्स क्या होते हैं तब हम perpendicular lines के टॉपिक पर दोबारा आएंगे, ठीक है। एक क्विक रिवीजन हो जाए। पहले हमने क्या पढ़ा? points. पॉइंट क्या होते हैं? Just a dot, no dimension, no length, no width, no depth, okay. फिर आती है लाइंस। डॉट डॉट को मिलाएंगे तो एक लाइन फॉर्म हो जाएगी। लाइन को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? दोनों साइड एरो, ओके। लाइंस कितने टाइप की होती है हमारी? इंटरसेक्टिंग, ट्रेन टकरा जाएगी। पैरेलल, ट्रेन नहीं टकराएगी because they are never gonna meet, इनके बीच में इक्वल डिस्टेंस होता है। Third one is perpendicular line, upside down T, okay. फिर आते हैं हमारे line and line segment. Line क्या होता है? जिसके दोनों साइड एरो होता है। Line segment part of line, इसके दोनों ही साइड एरो नहीं होता है। Then ray, इसके वन साइड एरो होता है, which means सिर्फ एक डायरेक्शन में इनफाइनाइटली ये बढ़ती जाती है। तो आज के टॉपिक में हम बस इतना ही पढ़ेंगे। आगे shapes, two D shapes, three D shapes, इन सब के बारे में डिटेल में मस्ती करते करते हम पार्ट टू में पढ़ेंगे। Okay, bye bye, have a good day.